Hi everyone, welcome to my YouTube channel Passion Maths Study. आज के इस वीडियो में हम लोग सिद्ध करें कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है। इसको आज के इस वीडियो में हम लोग प्रूव करेंगे। आप लोग सिक्स सेवन एट में पढ़े होंगे कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है। इसको हम वीडियो में प्रूव करेंगे।
के इस वीडियो
तो इसको प्रूव करने से पहले हम एक त्रिभुज बना लेते हैं। देखिए, एक हम त्रिभुज ए बी सी बना लिए, जिसके अंतःकोण एक दो तीन हम मान लिए। तो पहले दिया हुआ है उसको हम लिख लेते हैं, चूंकि दिया है। देखिए दिया हुआ क्या है, ए बी सी एक त्रिभुज है, ए बी सी एक त्रिभुज है, ये हमें दिया हुआ है। और हमें सिद्ध करने के लिए क्या कहता है उसको हम यहाँ पर लिख देते हैं, सिद्ध करना है। सिद्ध करना है क्या, कोण ए, कोण दो और कोण तीन, ये त्रिभुज के तीन कोण हुआ न, इसका योग 180 डिग्री, अर्थात कोण वन प्लस कोण टू प्लस कोण थ्री इक्वल टू 180 डिग्री। ये हमें प्रूव करने के लिए कहता है। देखिए कोण ए प्लस कोण दो प्लस कोण तीन इक्वल टू 180 डिग्री। तो इसमें हम पहले एक रचना करते हैं, रचना, इसमें हम एक रचना करेंगे। देखिए ये बी सी भुजा है ना, बी सी के समांतर बी सी के समान खींचेंगे, ठीक है, बी सी के समांतर एक हम खींचते हैं।
रेखा
तो देखिए एम एन समांतर बी सी खींचा, ठीक है, एम एन समांतर हम बी सी खींचा। देखिए इसको हम एंगल मान लेंगे चार और इसको एंगल मान लेंगे पाँच। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। अब चलिए इसको हम प्रूव करते हैं, यानी कि प्रमाण। यहाँ पर आप लिख दीजिएगा, चार स्टेप लिखिएगा, एगो दिया हुआ है, सिद्ध करना है, रचना और फिर प्रमाण। चलिए अब हम इसको सॉल्व करते हैं। प्रमाण देखिए ए बी, ए बी जो है एम एन और बी सी के तिर्यक रेखा है, चूंकि एम एन समांतर बी सी है तथा ए बी तिर्यक रेखा है। एम एन समांतर बी सी है तथा ए बी तिर्यक रेखा है। क्या यहाँ पर एम एन समांतर बी सी है तथा ए बी तिर्यक रेखा है, यानी एम एन समांतर बी सी के हैं और ए बी तिर्यक रेखा है। तो देखिए ये कोण चार कोण दो के बराबर होंगे ना एकांतर कोण से, तो यहाँ पर लिख देंगे कोण चार इक्वल टू कोण दो, यानी कि एकांतर कोण। यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। अब देखिए एम एन समांतर बी सी, अब हम ए सी को तिर्यक रेखा मान लेंगे। चूंकि एम एन समांतर बी सी है तथा ए सी तिर्यक रेखा है, ए सी तिर्यक रेखा है, यानी कि एम एन समांतर एम एन समांतर बी सी है और ए सी तिर्यक रेखा है। तो आप लोग तिर्यक रेखा है तो देखिए ये और ये एकांतर कोण हो जाएगा, यानी कि कोण पाँच इक्वल टू कोण तीन, एकांतर कोण, एकांतर कोण हो जाएगा। चलिए अब देखिए, देखिए एम एन एक सीधी रेखा है, तो आप लोग जानते हैं एक सीधी रेखा पर 180 डिग्री का कोण बनता है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे चूंकि हम जानते हैं कि सीधी रेखा पर बने कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है। ठीक है, यहाँ पे जो हर्षिकार दीर्घकार होगा वो आप लोग मैनेज कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर हम आपको दिखाते हैं, देखिए एम एन एक सीधी रेखा है, तो देखिए ये सीधी रेखा पर कोण चार कोण एक और कोण पाँच ये कोण बन रहा है, अर्थात कोण एक प्लस कोण चार प्लस कोण पाँच 180 डिग्री के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर हम लिखते हैं, देखिए कोण एक प्लस कोण चार प्लस कोण पाँच इक्वल टू 180 डिग्री। ठीक है, आप लोग जानते हैं, हम जानते हैं कि सीधी रेखा पर बने कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है। ठीक है, तो अब देखिए हमें एक्चुअली हमें सिद्ध करना है कोण एक प्लस कोण दो प्लस कोण तीन इक्वल टू 180 डिग्री। यहाँ पर है कोण एक प्लस कोण चार प्लस कोण पाँच इक्वल टू 180 डिग्री है। ठीक है, तो देखिए ये तो हमें एक आ गया, कोण एक इक्वल टू कोण एक आ गया, लेकिन हमें कोण दो और कोण तीन चाहिए। ठीक है, कोण दो और कोण तीन चाहिए, यहाँ पर कोण चार और कोण पाँच है। तो देखिए कोण एक प्लस, देखिए कोण चार बराबर कोण दो है, यानी कि एकांतर कोण। तो यहाँ पर कोण चार के स्थान पर देखिए कोण चार कोण दो के बराबर है, तो ये अर्थात कोण चार के जगह पर हम कोण दो लिख सकते हैं, यानी कि कोण दो प्लस कोण पाँच। देखिए कोण पाँच कोण तीन के बराबर है, अर्थात हम कोण पाँच के जगह पर कोण तीन हम लिख सकते हैं, यानी कि कोण तीन बराबर 180 डिग्री। देखिए यही हमें प्रूव करने के लिए मिला था ना, यहाँ पर सिद्ध करना है कोण एक प्लस कोण दो प्लस कोण तीन इक्वल टू 180 डिग्री। और देखिए कोण एक प्लस कोण दो प्लस कोण तीन इक्वल टू 180 डिग्री आ गया। यहाँ पर हम लिख देंगे अतः त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है। ठीक है, यहाँ पर लिख दीजिएगा प्रूव्ड। उम्मीद है कि आप लोग ये अच्छे से समझ गए होंगे। अगर यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो लाइक, कमेंट एंड अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा। तो चलिए अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।